और बदायों में चुनाओं पिर्चार के दोरान बदले शुपाल यादव के तिवर SP नेता शुपाल यादव ने कारेकरताओं को चेतावनी दी, कारेकरताओं को वोट न देने पर चेतावनी दी है शुपाल ने कहा कि वोट दो नहीं तो हिसाब किताब होगा तो इस तरह की बाते शुपाल करते नजर आए शुपाल अब चुनाव परचार में कूद गए है एस पी की तरफ से चुनाव परचार कर रहे हैं और इस दोरान कुछ ऐसी बाते उन्होंने कही है एक तरह से शुपाल यादव ने अपने लोग तो ही है तो लाखों दो देता निकिता अपने तो हैं सब देंगे वोट और ते अच्छे बात अपने नहीं देंगे तो फिर पहले तो बोज़ दो नहीं तो फिर एसाब किताब भी होगा और डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक ने बीजीपी कारेकरताओं के सामने अपने सहु की दल SBSP के अरविंद राजबर से माफी मंगवाई अरविंद राजबर के पिता ओम प्रकाश राजबर ने गेंग्स्टर मुक्तार अंसारी के पक्ष में बयान दिया था जैसे बीजीपी कारेकरता नारास्त थे अरविंद राजबर को घुटनों के बल बैठा कर बीजेपी कारेकरताओं से माफी मंगवा रहे बताया गया कि अरविंद राजबर नहीं माफी इसलिए माँगी क्योंकि बीजेपी कारेकरता उन पर आग बबूला थी यूपी के माँव की घुसी लोकसवा सीट स्ब्सपी के खाते में गई है जहां से अरविंद राजबर उम्मीदवार है और माँव में माफिया डॉन मफ्तार अंसारी का अच्छा खासा दवदवा रहा है घुसी सीट पर ढाई लाग के करीब मुस्लिम वोटर है इसलिए उन्हें खुश करने के लिए ओम्म प्रकाश राजबर नहीं मुक्तार अंसारी के समर्तन में एक बयान दिया था उस बयान पर बीजेपी कारेकरता उनके बेटे अरविंद राजबर से नारास हो गए इतने नारास कि जब पार्टी कारेकरताओं का एक सम्मेलन हुआ तो अरविंद राजबर का स्वागत करने के लिए कोई मंच पर नहीं पहुचा जिब टी सीम ब्रजेश पाठत का तो स्वागत हुआ मगर अरविंद राजबर के नाम की खोशना होने के बावजूद वीजेपी के तरफ से किसी ने भी उनका स्वागत नहीं किया ये देखकर अरविंद राजबर भी अपनी कुर्सी पर वापस वैट गए मगर ब्रजेश पाठत मामले की कंबीरत भाब गए और उन्होंने अरविंद राजबर से बीजेपी कारकरताओं और नेताओं से मापने को कहा लेकिन अरविंद राजबर ने कहा कि वो बीजेपी कारकरताओं से मापी नहीं बरकि चुनाओं में जीट के लिए उनका आशिरवाद मांग रहे थी मुकतार अंसारी और उसके परिवार की पूर्वानचल में तूती बोलती है इसी वज़े से नेता उसके खलाव खड़े होकर अपने पैर पर कुलहरी नहीं मारना चाहते इसी वज़े पड़े होकर अपने पुनाओं में जाए पर अपने खलावाद धन्याओं पार आशिर नहीं मारना चाहते